Hello friends, welcome to our channel Indian comics universe. तो आज की कॉमिक्स है DOGA UNNMULAN श्रृंखला की आठवीं कॉमिक्स DOGA AST. तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हर इंसान की अपनी विचारधारा होती है जिस पर वह भरोसा करता है और उसे ही अपने जीवन का लक्ष्य बनाता है। डोंगा की विचारधारा को सच मानते हैं अधिकांश मुंबई वासी और खुद को सुरक्षित महसूस करते हैं। मुंबई वासियों की सुरक्षा को बढ़ाने के लिए एक नई और असरदार विचारधारा को लेकर आया है निर्मूलक। निर्मूलक जो न्यायप्रियता, क्रूरता, वीरता आदि हर मामले में खुद को डोंगा से इक्कीस समझता है। अपनी विचारधारा को मुंबई पर थोपने की निर्मूलक की धुन ने खतरे में डाल दिया है डोंगा सहित मुंबई के भी अस्तित्व को। क्या परिणाम भुगतने होने होंगे मुंबई को इस नई विचारधारा के? क्या रोक सकेगा निर्मूलक को अपने उद्देश्य में सफल होने से, या अपनी विचारधारा के साथ ही सदा के लिए हो जाएगा खुद जलकर मुंबई की रोशनी को देने वाला DOGA AST? उपयुक्त घटनाओं को विस्तार से जानने के लिए इसकी जो पुरानी कॉमिक्स हैं DOGA UNNMULAN श्रृंखला के डोंगा निर्मूलक, डोगा बेकाबू, डोगा न्याय, डोगा उन्मत्त, डोगा अंश, डोगा ध्वस्त और निर्मूलक क्रांति, ये सभी कॉमिक्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर या चैनल पर जाकर इन कॉमिक्स को पढ़ सकते हैं, ये उसके बाद की कहानी है। तो चलिए शुरू करते हैं DOGA AST का first part. Mumbai few hour back. जैसा कि मैंने बताया कि ये मिलिट्री के क्लासिफाइड एक्सपेरिमेंट में से एक था, एक ऐसा डेडली वेपन जो युद्ध में आपकी सेना के इन्वॉल्व हुए बिना भी युद्ध का परिणाम आपके हक में रख सकता है। ये ड्रिलर सूट मिलिट्री द्वारा दुश्मनों पर एक अनअपेक्षित और पूरी तरह से खुफिया हमला करने के लिए डिजाइन किए गए थे। एक ऐसा हथियार जिसके हमले के बारे में दुश्मन सोच भी ना सके और जिस चीज़ के बारे में सोचा नहीं जा सकता उसके लिए खुद को तैयार भी नहीं किया जा सकता। ये ड्रिलर सूट आश्चर्यजनक गति से ज़मीन में गहराई तक सुरंगें बनाते हुए किसी भी दिशा में ट्रैवल कर सकते हैं और दुश्मन के क्षेत्र में किसी भी भूत की तरफ प्रकट होकर खलबली मचाते हुए देश के किसी भी सिपाही की जान दांव पर लगाए बिना जंग को आसानी से जीत सकते हैं। लेकिन मैंने इनके प्रयोग के बारे में तो कभी नहीं सुना, कतई नहीं सुना होगा, क्योंकि ये आर्म्स अभी प्रयोग में लाने लायक बन ही नहीं पाए। पहले सफल परीक्षण के बाद इस अप्रूव्ड डिज़ाइन पर ऐसे सौ से ज़्यादा प्रोटोटाइप बने थे, लेकिन इनकी सारी विशेषताओं के साथ ही इसमें एक कमी थी।
हैवी ड्यूटी वर्क के लिए एक हैवी ड्यूटी पावर सोर्स की ज़रूरत पड़ती है, जो कि इन सूट में मौजूद तो था, लेकिन उस पावर सोर्स का परफॉर्मेंस इच्छा अनुसार नहीं था, क्योंकि इन सूट्स का प्रदर्शन ड्रिलिंग साइट की कठोरता के अनुसार प्रभावित होता है। हैवी ड्यूटी वर्क इन आर्म्स को मिलने वाली ऊर्जा कुछ ही देर में क्षरित करके इन्हें रास्ते में कहीं भी बेकार कर देता है। इनकी इस खामी को दूर करने की कोशिश भी की गई, लेकिन परिणाम अनुरूप नहीं निकले। लिमिटेड पावर सोर्स के चलते आवश्यक ऊर्जा की पूर्ति करने के लिए आर्म्स को अधिकतर पावर सोर्स मुहैया कराना संभव नहीं था। फिर फिर इन आर्म्स के ड्रिल से निकलने वाला वाइब्रेशन विध्वंसकारी है। लगातार कार्यशील रहने की स्थिति में ये वाइब्रेशन अपने आसपास के कई किलोमीटर के इलाकों को प्रभावित करता है। यही कारण है कि मैं कि प्रायोगिक स्तर पर की गई खामियां सामने आने के बाद इन्हें हमेशा के लिए नष्ट करने का आदेश दिए गए थे, लेकिन मैंने इन आर्म्स की इस खामी का पुख्ता बंदोबस्त कर इन्हें अपने अनुसार काम करने के लिए रिप्रोग्राम किया है। अब ये ना पूछना कि मैंने मिलिट्री क्लासिफाइड प्रोजेक्ट को हासिल कैसे किया। यदि इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस में आपका कोई घुसपैठिया जानकार एक्सपेरिमेंट्स के कब्रिस्तान में गड़े कई मुर्दों में से एक को उखाड़कर आपके सामने ला खड़ा करे तो उसमें दोबारा जान फूकना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। बहुत अच्छे जीरो जी, मुझे ऐसे ही किसी हथियार की ज़रूरत थी और मैंने इन सूट्स के लिए एक बेहतर नाम भी सोच लिया है। मुंबई से अपराध को जड़ से ख़त्म करने के लिए धारा नगरी को जड़ से मिटाना होगा और इस काम को अंजाम देने के लिए का काम करेंगे निर्मूल आर्म्स, धारावी नगर मुंबई नाव, जो कि धारा नगरी के ठीक नीचे खुदाई करके इसके आधार को इतना खोखला कर देंगे कि धारा नगरी सदा के लिए निर्मूल होकर गर्त में समा जाएगी। और इस तरह से मैं बढ़ाऊंगा अपराध रहित मुंबई बनाने की दिशा में मेरा पहला कदम। ये सबक होगा मुंबई के व्याप्त अराजकता और अपराध फैलाने वाले हर छोटे बड़े शख्स के साथ ही डोंगा के लिए भी। लेकिन ये हमारा प्लान नहीं था निर्मूलक, हमने इस आर्म्स का सौदा किसी और काम के लिए किया था। प्लान शुरू से यही था मिस्टर पांडे, फर्क सिर्फ इतना है कि यह प्लान हमारा नहीं मेरा था, और जिस तरह तुम मेरे प्लान में शामिल नहीं थे उसी तरह मैं भी तुम्हारे प्लान में शामिल नहीं था। इसका मतलब इसका मतलब कि तुमने मेरा इस्तेमाल किया। मैंने मैंने तुम्हारा इस्तेमाल किया। हा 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 हा। अपने छोटे से घटिया से दिमाग पर जोर डालो पांडे, तुम खुद आए थे मेरे पास इस्तेमाल होने के लिए।
लेकिन मैं एहसान फरामोश भी नहीं हूँ। पांडे, तूने अनजाने में ही सही मेरी काफ़ी मदद की है, तो तेरे इस एहसान के बदले मैं तुझे जिंदा रहने का मौका दे रहा हूँ। मेरे लिए समस्या बनने की कोशिश मत कर। तुझे तुझ जैसे आदमी की समस्या को निर्मूल करने में मुझे क्षण भर भी नहीं लगेगा। मैं मैं तुम्हारे लिए समस्या नहीं बन रहा निर्मूलक। तुम्हारा काम होने के बाद अगर चाहो तो मेरे काम को पूरा करने पे से मेरी मदद कर सकते हो, लेकिन तुम भूल रहे हो कि तुम्हारे काम की में समस्या पैदा करने वाले और भी हैं। जानता हूँ मैं किसकी बात कर रहा है पांडे। सच है, वह मेरी योजना में अपनी टांग अड़ाने के लिए कभी भी पहुंच सकता है, क्योंकि वह चुप बैठकर तमाशा देखने वालों में नहीं है। इसलिए उस समस्या को जड़ से खत्म करने का पुख्ता इंतजाम कर चुका हूं मैं। और इस बार जब वह इस तमाशे को खत्म करने के लिए यहाँ आएगा तो तमाशे के साथ वह खुद भी खत्म हो जाएगा। वाह। धारावी नगरी मुंबई नौ। भागो भागो, भूकंप आया। हम वहां भी सुरक्षित नहीं है, जमीन फट रही है, हमारे मकान, हमारी जमा पूंजी को जमीन निगल रही है और अब हमारी बारी है, ये जमीन किसी को नहीं छोड़ेगी, हम निगल रहे निगल कर रहेगी। माना कि माँ समान धारा नगरी इस धरती के तुम लोगों को कई उपकार हैं, लेकिन कोई भी माँ अपने उपकारों का हिसाब अपने बच्चों को लील कर नहीं करती और इस धरती पर भी कलंक नहीं लगने देगी लोमड़ी। कस कर पकड़ लो इस जाल को। इतने सारे लोगों को एक साथ संभाल पाने लायक शक्ति मुझ में भी नहीं है। ऊपर से डॉक्टर की दी हुई दवाइयों ने बेजान शरीर बेजान कर रखा है। ऐसे में अगर मैंने जल्द ही इन्हें ऊपर नहीं खींचा तो तो मैं इन्हें संभाल रख पाना मुश्किल हो जाएगा। उफ, आह, जाल मेरे हाथ से अटक गया है। लोगों के वजन के भार के कारण मैं भी उनके साथ गहरे गड्ढे में खींची जा रही हूँ। वजन बहुत ज़्यादा है, मैं खुद को रोक नहीं पा रही। अंत निश्चित है। अरे मेरा घसीटना अचानक से रुक कैसे गया? अरे तुम लोग तो हवा में लटके हुए हो, मतलब तुम लोग उड़ सकते हो? पहले क्यों नहीं बताया? खामा खा बेजान शरीर पर जान लगवा रहे थे। अच्छा अच्छा ठीक है, मुश्किल वक्त में मजाक नहीं करना चाहिए। तो देखना होगा कि कौन है जिसने लोमड़ी का आशीर्वाद पाने के लिए पांव छुए। ओह शक्तिमान, जीते रहो, दूधो नाओ पुतो फुलो कीर्तिमान। What ever, surname तो तुम्हारा मान ही है ना, शक्ति हो या कीर्ति, नाम में क्या रखा है। चलो अब पोज बहुत मार लिए, गिरते पड़ते ही सही दो चार सोशल मीडिया पर शेयर करने के लिए तुम्हारी फोटो तो ले ही ली होगी। अब मुझे और इस जाल में फंसी इन मछलियों को ऊपर खींचो।
तुम बचपन से ही बड़बोली थी या इस मास्क ने तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया है? तुम बचपन से ही इतने सीरियस हो या इस पोशाक ने तुम्हें खड़ूस बना दिया है? तुम मेरे बड़ पोले बड़ पोलेमन से क्या, तुम बस अपने काम पर ध्यान दो, क्योंकि पार्टी तो अभी शुरू हुई है। मुंबई सिविल ईयर आगो। राधिका, तू तू भी इनके साथ है? गलत, मैं इसके साथ नहीं हूं, बल्कि ये मेरे साथ है, क्योंकि मैंने ठीक कहा ना पप्पन? बिल्कुल सही कहा तुमने राधिका। क्यों क्यों कर रहे हो तुम दोनों ये सब? क्यों, कब और कैसे? तुम्हारे सभी सवालों के जवाब तुम्हारे पास ही हैं लक्कड़, बस तुमने अपने भेजे पर कुछ कुदाल चलाने की जरूरत है। पहेलियां ना बुझाओ चुड़ैल, जो कहना है एक बार में कहो, मुझे मारना भी है तो एक बार में मार दो। ना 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 ना, तुझे इतनी आसानी मौत मिल जाए तो मेरी वर्षों की तपस्या निरर्थक हो जाएगी। मैंने इस पल का बरसों इंतजार किया है, उस इंतजार में गुजरे एक एक पल का हिसाब लेना है तुझसे, तो तुझे एक बार में कैसे मार दूं? चल तुझे तेरे गुनाहों की कहानी सुनाती हूँ। गुनाह जिसका हिस्सा तू उसी समय बन गया था जब मुंबई के एक सम्राट परिवार में जन्म लिया था। एक नन्ही सी जान, एक बच्ची ने। उस बच्ची का उस घर में जन्म लेना शुभ साबित हुआ, क्योंकि उस लड़की के नाम के दिन ही सालों से चले आ रहे प्रॉपर्टी के केस का फैसला उस परिवार के हक में निकला। राधिका खिलौना उद्योग। उस लड़की के पिता ने उस प्रॉपर्टी पर टॉय फैक्ट्री बनवाने का फैसला किया और उस फैक्ट्री का नाम रखा उस बच्ची के नाम पर, जो कुछ ही समय में नामी टॉय मेकर्स में से एक बनकर उभरा। पापा की राजकुमारी और मम्मी की राजकुमारी, उस लड़की का पालन पोषण राजसी ठाट बाट से हुआ। महंगे से महंगे कपड़े और खिलौने उस लड़की की बस एक इच्छा भर पे हाजिर कर करवा दिए जाते। इस लाड प्यार के चलते उस लड़की के लिए दुख तकलीफ जैसे अस्तित्व में थे ही नहीं। लेकिन जैसे कि कहते हैं कि सुख और दुख एक ही तराजू के दो पल्ले हैं, कभी एक पल्ला भारी पड़ता है तो कभी दूसरा, और तराजू कभी भी एक पल्ले के लिए दूसरे के साथ भेदभाव नहीं करता। उस तराजू ने भी अपने दूसरे पल्ले के साथ इंसाफ करने की ठान ली थी। छह साल की उम्र में उस राजकुमारी की मां की आकस्मिक मौत ने जैसे उस परिवार की खुशियों की सीमा बांधने का ऐलान कर दिया। लेकिन उसके पिता ने उन दुख तकलीफों से उस बच्ची को रत्ती भर भी हावी नहीं होने दिया। पापा, आप मुझसे पहले नहीं मरना, पापा कभी नहीं मरते बेटा, वे हमेशा ज़िंदा रहते हैं बच्चों के दिलों में। उसकी माँ के जाने के बाद भी उसके लाड प्यार में कोई कमी नहीं आने दी। किसी भी बीमारी को पनपने से पहले ही उसे ख़त्म कर देने का इंतज़ाम पहले ही कर दिया करते थे उस बच्चे के पिता। उसे एक छींक तक नहीं आती थी तो डॉक्टर्स के आगे भागदौड़ शुरू हो जाती। लेकिन कहते हैं ना कि कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जिनके होने का पता ही इतनी आसानी से नहीं चलता और इस बीमारी का पता ही ना चल पाए उसका इलाज करना असंभव है। ऐसी ही एक बीमारी उस शहर में फैली हुई थी जिसका पता किसी को भी नहीं था। उस लड़की के पिता को भी उस बीमारी ने अपनी चपेट में ले लिया। लालच और धोखाधड़ी के कीटाणु ने उस लड़की के पिता को कब अपनी चपेट में ले लिया उन्हें पता ही नहीं चला। ऐसी बीमारियाँ इंसान को खत्म कर देती हैं, लेकिन खुद कभी खत्म नहीं होती। उस लड़की के पिता का भी उस बीमारी से खत्म होना निश्चित था। कार में रखा अपना पर्स लेने जाने की भारी कीमत चुकानी पड़ी उन्हें। उस लाइलाज बीमारी का शिकार वह पिता अपने पीछे छोड़ गया एक बिन माँ की बच्ची, अब जिसकी छींक पर डॉक्टर की लाइन लगाने वाला कोई ना था। पापा अपनी राजकुमारी को छोड़कर जा चुके थे और उनके पीछे बची थी एक अनाथ बेसहारा बच्ची, जो कि वह सोच रही थी कि क्या वह सच में अपनी परिवार के लिए शुभ थी। लेकिन शायद नियति इतनी भी बेरहम नहीं थी। उस बच्चे के लिए अभी एक सहारा बचा हुआ था, उसकी मौसी। उस बच्ची अपने को अपने घर ले गई। उसे एक नया घर मिल गया था, एक नया परिवार। वह उसके पुराने बंगले जितना बड़ा तो नहीं था, लेकिन अनाथालय से बेहतर ही था। भाई बहन जैसे रिश्तों से अनजान उस बच्चे के लिए एक ही मौका था, उन रिश्तों को करीब से जानने का, उन्हें जीने का। उस मासूम लड़की ने जल्दी अपने व्यवहार में उस घर आस पड़ोस और स्कूल में सभी का दिल जीत लिया था। लेकिन इसी वजह से उस बच्ची की मौसेरी बहन अब खुद को उपेक्षित महसूस करने लगी। उसने उस बच्ची से बदला लेने की भी ठान ली थी। वह शरारतें करके इल्ज़ाम उस बच्ची पर लगा देती थी। कभी वह बच्ची घर और पड़ोस में चोर बन जाती तो कभी स्कूल में चीटर। समय के साथ उसका जीवन बद से बदतर होने लगा। सभी की आँखों का तारा वह बच्ची अपनी मौसी पर बोझ बन चुकी थी। हमेशा चहकने वाली वह मासूम बच्ची अब चहचहाना भूल गई थी। इन सब मुश्किलों के बीच पड़ोस में रहने वाली पीटी टीचर आशा मैडम भी एक एक राहत थी, जहाँ वह लड़की सेल्फ डिफेंस और योग सीखा करती थी। उसने जो सबसे बड़ी शिक्षा उसे दी थी, वह कभी हालात के आगे झुकने नहीं, लड़ना नहीं। वह बच्ची भी खूब लड़ी, परंतु अंततः उसकी मौसी ने भी रोज रोज उसकी लड़ाइयों से परेशान आकर उसे घर से निकाल दिया। बस दस साल की उम्र में उस बच्ची ने वह घर और शहर छोड़ दिया।
लेकिन वहाँ से निकलकर वह फंस गई और भी बड़े शैतानों के चुंगल में, जिन्होंने उसे उसी की तरह अन्य मासूमों के साथ एक डांस बार के मालिक को बेच दिया। दुनिया का एक और घिनौना चेहरा उसके सामने आ चुका था। वहाँ उस पर बेइंतहा अत्याचार हुए। एक दस साल की मासूम बच्ची को अयास मर्दों ने रिझाने वाली जवान लड़की बनाने के लिए इंजेक्शन दिए जाते थे, जो उसे समय से पहले ही शारीरिक रूप से परिपक्व बना रहे थे। वहाँ उसे लोगों के सामने जिस्म की नुमाइश करने के लिए बेहुदा डांस सिखाए जाते थे। उसे अपने जीवन से घिन होने लगी थी। वह बच्ची एक जुझारू लड़की थी। परिस्थिति के आगे झुकना नहीं, बल्कि लड़ना है नहीं, यही शिक्षा मिली थी उसे। उसने उस बार से भागने की कई नाकाम कोशिशें की और अंततः सफल हुई। लेकिन उसे मिली सफलता उसके जीवन की सबसे बड़ी विडंबना सिद्ध होने वाली थी। वहाँ से बाहर निकलकर जैसे ही राधिका ने अपनी आखिरी बार मुड़कर पीछे देखा तो वह हैरान रह गई। उसकी आँखें अपने सामने एक डांस बार नहीं, अपने पिता की वही टॉय फैक्ट्री देख रही थी, जहाँ से उसे खिलौने के लिए पहला खिलौना मिला था। उस बच्ची के पिता की मृत्यु के बाद उस टॉय फैक्ट्री के मैनेजर ने टॉय फैक्ट्री को हथिया लिया था। निश्चल और निष्पाप बच्चों के चेहरे पर मुस्कान लाने वाले खिलौना बनाने वाली जगह आज मासूम बच्चों को मर्दों को रिझाने वाला खिलौना बनाने का मुख्य अड्डा बन चुकी थी। अब उस बच्ची का मन बदल गया था। अब वह वहाँ से भागना नहीं चाहती थी, वह अब लड़ना चाहती थी। अब उस बच्ची के जीवन के दो ही मकसद थे, एक उस जगह को दोबारा हासिल करना और उस मैनेजर से अपने पिता की मौत का बदला लेना। जानता है वह बच्ची कौन थी? वह बच्ची मैं थी। वह व्यक्ति मेरे पिताजी थे और वह मैनेजर जिसने मेरे पिताजी को धोखा दिया, वह तू था लक्कड़ उफ लखन। लेकिन तेरी जैसी शख्सियत से बदला ले पाना इतना आसान नहीं था, खासकर एक कमज़ोर लड़की के लिए तो कतई नहीं। अगर मुझे तुझसे लड़ना था तो तुझे जल्दी बड़ा होना था, मुझे जल्दी बड़ा होना था। अब मैंने निर्विरोध सुडौल करने वाले इंजेक्शन लगवाने शुरू कर दिए। मुझे एक साथी की भी ज़रूरत थी जो तेरे करीब भी होता और मेरे भी। तेरे साथियों में पप्पन ही एक ऐसा शख्स था जो तेरे करीब था, लेकिन तेरे करीब होने का उसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बल्कि तुझसे उससे जिल्लत और दुत्कार ही मिली। बस मैंने पप्पन को अपने साथ शामिल कर लिया। मैंने धीरे धीरे अपनी पकड़ पहले बार पर और फिर तुझ पर बनाने का फैसला किया। मैंने नाच सीखने के लिए जी तोड़ मेहनत की। ऐसा भड़कीला और कामुक डांस नाच जो लोगों की लार टपका दे। मैंने पहले ही शो में तू मुझ पर मोहित हो गया। पहला स्टेप कामयाब रहा। तूने मुझे बार की मुख्य डांसर बना दिया। अब मैं इस बार की शान बन गई हो गई थी और तेरी जान।
मेरी युक्ति काम कर रही थी, हालाँकि ऐसा करने की खामियाजा मुझे तेरे द्वारा दी गई यातनाएँ और यहाँ नरक भोगने के रूप में भुगतना पड़ रहा था। आज इस नरक को भोगना मेरे काम आया। बाहर तेरा बार मोहन गैंग की भेंट चढ़ रहा है और जो उस दिन अपने आदमी खड़े हुए थे, अपमान का बदला तुझसे लेने आया है, जिसे तूने मेरी वजह से ज़िंदा छोड़ दिया था, जो कि मेरी ही चाल थी। बाहर तेरा बार मटियामेट होगा और यहाँ मैं तेरा जीवन समाप्त कर तेरी आत्मा की भेंट अपने मृत माता पिता को चढ़ाऊँगी। ओह तो नारंग की छोकरी है तू। बाप तो बड़ा सीधा सज्जन व्यक्ति था, फिर छमिया वाले गुण तुझमें कहाँ से आए राधिका? तेरी माँ से? वैसे तेरी माँ से याद आया, तुझे तो याद भी नहीं होगा कैसे मरी थी तेरी माँ, किसी बीमारी से या किसी हादसे में? हा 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 हा, तेरी माँ को भी मैंने ही मारा था कमीनी, ताकि तेरा बाप तेरी माँ के मरने से सदमे में बावला हो जाए और कारोबार मेरे हाथ में आ जाए। लेकिन तेरा बाप तो पक्का बिजनेसमैन निकला। बीबी के मरने के बाद भी टटा रहा, तभी तो उसे मारने पर मजबूर होना पड़ा मुझे, वरना ऐसे सज्जन इंसान को मारना तो मैं भी नहीं चाहता था। वैसे मारना तुझे भी तुझे भी था उसी ब्लास्ट में, लेकिन तेरी किस्मत अच्छी थी, तू बच गई। उस दिन एक सफोले से बच जाना आज मेरी जान की मुसीबत बन गई, लेकिन तेरी मौत मेरे ही हाथों लिखी है। मरने से पहले अपने सारे गुनाह को कबूल कर ले लक्कड़, क्या पता नरक जाकर तुझे ऐसा करने का मौका ही ना मिले। मुझे नरक में जाने के लिए मरने की जरूरत नहीं राधिका, क्योंकि लक्कड़ खुद नरक का शैतान है। तू जहां चाहे जब चाहूं एक नया नरक बना सकता हूं। लक्कड़, अब किसी की भी जिंदगी नरक नहीं बना पाएगा तू। किसी और का तो पता नहीं मच्छर, लेकिन आज तुझे नरक जरूर पहुंचाऊंगा मैं, क्योंकि तेरी जिंदगी यही इसी वक्त खत्म होनी होती है। नहीं देखा राधिका, पप्पन तो नरक में जा चुका, अब तेरी बारी है। लेकिन नरक तक तेरी यात्रा इतनी आसान नहीं होगी। तुझे नरक पहुंचाऊंगा मैं, लेकिन तड़पा तड़पा कर। आज राधिका खत्म होगी और उसके साथ ही खत्म होगी वह लक्कड़ जो तुझसे प्यार करने की भूल कर बैठा था। तुझे पाने के लिए अपने अस्तित्व को भूलता जा रहा था मैं। अब मैं तुझे वास्तविक लक्कड़ से परिचय कराऊंगा, आते तक बाहर खींच लूंगा तेरी। तुझे पाने से खुद को काफी समय रोके रखा मैंने, लेकिन आज मुझे कोई भी रोक नहीं सकता। कोई नहीं। कमीने, छोड़ मुझे, छोड़ साले। तुझे अब मुझसे सिर्फ एक ही चीज छुड़वा सकती है राधिका, तेरी मौत।
खाच! तो, तो तू तू यह क्या कर रहा है हराम की औलाद? पहली बात, मैं हराम की औलाद नहीं हूं। मैंने पहले ही कहा था, इनके साथ कोई बदतमीजी करे मुझे बर्दाश्त नहीं। मेरी माँ के साथ जो भी बदतमीजी करेगा उसका अंजाम बुरा होगा। और आज तो तूने अपनी हद पार कर दी लक्कड़, हद तो तूने पार कर दी सपोले। अब पहले तू मरेगा तेरे साथी के साथ, और उसके बाद तेरी माँ को मैं उसके भयंकर अंजाम तक पहुंचाऊंगा, लेकिन उसे देखने के लिए तेरी आंखें खुली नहीं रहेंगी। घायल शेर की भांति अंश पर टूट पड़ा लक्कड़। कठोर फर्श से टकराकर अंश के होश गुम हो गए थे। इससे पहले कि सूरज या राधिका कुछ कर पाने में लक्कड़ अंश की जान ले पाता, हो गया वह धमाका बड़ाम, जिसके बाद वहां व्याप्त हो गया था गहन सन्नाटा। Mumbai a few hours back. उस धमाके के बाद मेरा और उसका साथ छूट चुका था। इसका मतलब वह यूसुफ से अपना बदला लेने के लिए पूरी तैयारी के साथ लौटा है और उसने अपना बदला लगभग पूरा कर भी लिया है। तो फिर अब वह क्या चाहता है पता नहीं चाचा, यही पता लगाने के लिए ही तो मैं। अदरक चाचा सूरज, अदरक चाचा टीवी पर टीवी पर देखिए, वह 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 फिर निर्मूलक है टीवी पर। निर्मूलक? ओ, तो निर्मूलक खुलकर दुनिया के सामने आ ही गया। शुक्र है अल्लाह का। अब doga पर लगे सारे इल्जाम हट जाएंगे, लोगों का doga पर विश्वास फिर से कायम होगा। निर्मूलक अगर खुलकर सामने ना भी आता तो लोगों को doga पर से विश्वास इतनी आसानी से नहीं उठता चाचा। लेकिन फिलहाल निर्मूलक एक बहुत बड़ी समस्या बनकर मुंबई वासियों के सामने उभरा है। doga या मुंबई के सामने ऐसी मुसीबत इससे पहले कभी नहीं आई। इस समस्या को जड़ से उखाड़ना अकेले doga के लिए आसान नहीं होगा। doga अकेले कहाँ है सूरज? कीर्तिमान कदम कदम पर doga की मदद के लिए उसके साथ मौजूद है। मैं जानता हूं मोहर, लेकिन शायद यह पहली बार होगा कि मुंबई में मौजूद कोई भी शक्ति इस समस्या से निपट पाने में सक्षम हो। इस समस्या को जड़ से निपटाने के लिए doga को कुछ विशेष इंतजाम करने होंगे। धारा नगरी मुंबई नाव। देखिए, ध्यान से सुनिए, आप लोग भगदड़ ना मचाएं, धीरे धीरे यहां से बाहर निकलने की कोशिश कीजिए।
आप लोगों को सुरक्षित बाहर निकलने के लिए प्रशासन भी कोई ना कोई इंतजाम कर कर ही करता ही रहेगा, लेकिन हमें किसी के भरोसे नहीं बैठना। भगवान भी उसी की मदद करता है जो खुद की मदद करना जानता हो। ओ नहीं, जल्दी यहाँ से हटिए, लगता है जमीन फाड़कर कोई कोई फिर कोई मशीन बाहर निकलने वाली है। निकलने दो इसे बाहर। लोग कब्र जमीन के नीचे बनाते हैं, इस विध्वंसकारी मशीन की कब्र जमीन के अंदर बनाकर फिर रचूंगा एक नया कीर्तिमान। वर्किंग बैल्स। बढ़िया, अब इसके सारे हम इन मौत की मशीनों को काम तमाम कर सकते हैं। ये दोनों तो हमारे प्लान की मिट्टी के मिलाए दे रहे हैं निर्मूलक। हा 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 हा, रिलैक्स पांडे रिलैक्स। ये एक युद्ध है, युद्ध में उतार चढ़ाव चलते रहते हैं। इन दोनों ने मिलकर हमारे कुछ प्यादों को मार गिराया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं ये इस युद्ध का परिणाम सुनिश्चित कर देंगे। आखिरकार तो ये दोनों भी तो प्यादे ही हैं, और याद रखो कि प्यादे हमेशा बलि चढ़ाने के लिए हो, किए होते हैं। जमीन में तीर कंपन हो रहा है कीर्तिमान, और ये क्रेन भी मुझे जमीन में धंसती सी महसूस हो रही है, यानी ड्रिलर सूट हमारे ठीक नीचे खुदाई कर रहे हैं। इसका मतलब समझते हो? यही कि लोहे के शैतान कभी भी जमीन फाड़कर आ सकते हैं। फिक्र ना करो, मैं उनके लिए तैयार हूं। अरे धपोर संग, इसका मतलब है कि खोखली जमीन इस क्रेन का भार नहीं सह पाएगी, और इस क्रेन के साथ ही हम भी जमीन ज़्यादा हो जाएंगे। अगर इस क्रेन के साथ यहीं समाधि नहीं बनवाना चाहते तो बिना क्षण गंवाए क्रेन से बाहर। जमीन के साथ ही क्रेन के पचकर्रे उड़ाते हुए बाहर निकले निर्मूलक आर्म्स। ये तो बड़ी समस्या हो गई, लगता है ये आर्म्स कमजोर कामचोर हो गए। इन्हें दिए गए काम को छोड़कर ये हमारे पीछे लग गए हैं, या फिर ये आर्म्स कुछ ज़्यादा ही नमक हलाल हैं, अपने काम में उत्पन्न होने वाली बाधा को समाप्त कर रहे हैं। तुम यार ह्यूमर को समझा करो, हर बात को जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं। तुम अपनी पहलवानी पर ध्यान दो, जिसे ये टीन के डब्बे पानी पिला रहे हैं, और तुम अपना दिमाग लगाकर उस टीन के डब्बे पर मिर्च का स्प्रे करके कौन सा तीर मार रही हो जिसमें कोई इंसानी आंखें नहीं है, जहां पर एक छोटे से पीपर स्प्रे से काम चल सकता है। तीर और तलवार की क्या जरूरत, आंखें नहीं है लेकिन कैमरे तो है। क्या समझे पहलवान? समझ गया कि मुझे तुम्हारी बातें में ना पड़ते हुए अपने दुश्मन से निपटने में ध्यान लगाना चाहिए।
हम्म नॉट बैड. मेरी संगत में रहोगे तो धीरे धीरे सीख जाओगे। चुप होने का क्या लोगी तुम? कैलकुलेटर करके बताऊंगी। ए भगवान, मैं तो समझी थी कि ये संख्या में ज़्यादा नहीं होंगे, लेकिन ये तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे, क्योंकि ये खत्म होने के लिए नहीं, खत्म करने के लिए बनाए गए हैं। तो अब क्या कहना है तुम्हारा? इस स्थिति से निपटने के लिए कौन सा तरीका कारगर होगा? एक ही तरीका है, प्रार्थना करो कि कोई चमत्कार आकर हमें इस मुसीबत से बचा ले। लगता है भगवान ने तुम्हारी सुन ली। भगवान ने नहीं, ये मुंबई है। यहाँ भगवान से पहले मुंबई का बाप लोगों की पुकार सुनता है। आए मेरा हीरो, मैं जानती थी अपनी हीरोइन को बचाने के लिए जरूर आएगा। कीर्तिमान कैच, इन आर्म से निपटने में ये गन तुम्हारे काम आएगी। और मेरे लिए लड़कियों के हाथ में हथियार शोभा नहीं देते। हम्म खुड़स खड़ूस। इन लोहे दानवों से निपटने का काम मुझ पर और डोंगा पर छोड़ दो। तुम बस धारा नगरी के लोगों को सुरक्षित यहां से बाहर निकालने पर ध्यान दो। उफ, जरा सी चूक और बाइक सहित मैं भी इस गहरी सुरंग में दफन हो जाता। डोगा तुम ठीक तो हो ना? ये आर्म्स तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। दो को खत्म करो, चार और खड़े हो जाते हैं। ना जाने कितने और होंगे जो जमीन को अंदर से ही अंदर खोखला किए जा रहे हैं। मेरे हिसाब से अंदर भी उतने ही होंगे जितने की बाहर हैं। ऐसा किस आधार पर कह रही हो तुम? ये सारा काम एक पैटर्न पर चल रहा है, मैं काफ़ी देर से नोटिस कर रही हूँ। ये आर्म्स अंदर खुदाई करके थोड़ी थोड़ी देर में बाहर आते हैं और ऊपर उठकर ये उस हेलीकेयर में जाते हैं जो कि पिछले काफ़ी समय से धारा नगरी के ऊपर मंडरा रहा है। उन आर्म्स के अंदर जाने से पहले उस हेलीकेयर के अंदर उतने ही आर्म्स बाहर निकलकर जमीन के अंदर घुस जाते हैं जितने की जमीन के बाहर थे। क्या मतलब इस पैटर्न का? यही कि शायद इन आर्म्स का पावर सोर्स लिमिटेड है। इनकी बैटरी बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाती है, जिसे दोबारा चार्ज करने के लिए वे वहां जाते हैं और चार्ज हुए आर्म्स उनकी जगह जमीन को खोदने में जुट जाते हैं और ये साइकिल चलता रहता है। एग्जैक्टली, हमें इस साइकिल को तोड़ना है। साइकिल टूटेगा। मेरा योजना ध्यान से सुनो। अब की बार जब ये आर्म्स ड्रिल जमीन पर फोड़ कर निकलेंगे तो हम सभी को नष्ट कर नष्ट नहीं करेंगे। बड़ाम। दो आर्म्स के सहारे तुम दोनों को उस चार्जिंग पॉइंट को ढूंढकर उसे नष्ट करना होगा।
डोंगा मैदान में कूद चुका था और इन लोगों ने हमारे काफ़ी आर्म्स तबाह कर दिए हैं निर्मूलक, और अब इस तरफ बढ़ रहे हैं ताकि मुसीबत की जड़ को खत्म कर दें। जल्दी कुछ करो। मुझे जो करना था मैं कर चुका हूँ पांडे, कुछ करो या अब हम ही क्या करेंगे जैसी बातें बोलकर अपनी काबिलियत पर सवालिया निशान मत लगवाओ। यूसुफ के एम्पायर को संभालना है तुम्हें, इस स्थिति को तुम कैसे निपटोगे ये मैं तुम पर छोड़ता हूँ, क्योंकि जिस पल का मुझे बेसब्री से इंतजार था वह पल आ गया है। वह पल जब मैं डोंगा और मेरे बीच की इस लड़ाई को अपने अंजाम तक पहुंचा दूंगा। मेरी बाइक नष्ट करके मैं तुम्हें भी कहर से कोई नहीं बचा सकता। जितना भी बारूद है आज मेरे पास, तुम सभी के साथ मेरे आका को भी उड़ा जड़ समेत उखाड़ते खर्चा करूंगा। धड़ाम, अपना बारूद बचा कर रख दूंगा, तेरी चिता में आग लगाने के काम आएगा। और रही बात जड़ से उखाड़ने की, तो यहाँ पर जड़ से खत्म करने के सर्वाधिकार मेरे पास सुरक्षित हैं। उफ, यह क्या हो रहा है? ऊपर की तरफ जाते ये आर्म्स हवा में गुलाटियां क्यों मार रहे हैं? इधर देखो लोमड़ी, हमें इन्हें सफल नहीं होने देना है लोमड़ी। ओ माय गॉड, मैं इसका प्लान समझ गई। ये हमें आपस में टकराना चाहते हैं ताकि आर्म्स हवा में ही नष्ट हो जाएं और इतनी ऊंचाई से गिरकर हमारी कीमा बन जाए। हमें इन्हें सफल नहीं होने देना है लोमड़ी। जैसे ही ये आर्म्स टकराने को नज़दीक आए पहुंचे, हमें इन्हें झटका देकर इनका एंगल चेंज करना है ताकि हम बिना टकराए बच निकलें। नहीं हो पा रहा, हम दोनों द्वारा किए गए रहे झटके इन्हें अपनी दिशा से भटकाने के लिए काफ़ी नहीं है। अब तो इन्हें दोनों आर्म्स को टकराने से कोई नहीं रोक सकता। बड़ा जल्दी करो, पूरी बस्ती में फैल जाओ। गृह मंत्री सेवड़े यहीं पर फंसे हुए हैं। हम सबकी पहली जिम्मेदारी है उन्हें ढूंढकर सुरक्षित यहाँ से निकालना। विवेक, क्विक, वाह, कड़ाक, डैम, इस पर गोलियों का कोई असर नहीं है। इनसे निपटने के लिए कोई और हथियार चाहिए, लेकिन अभी मुझे इससे उलझकर अपना समय बर्बाद नहीं करना है। मुझे सेवड़े जी को ढूंढना होगा, लेकिन इतनी बड़ी धारा नगरी में उन्हें कहाँ ढूंढूंगा। तो गाइस, ये तो DOGA AST comics का फर्स्ट पार्ट, DOGA AST के सेकंड पार्ट में हम जल्द ही मिलेंगे। गाइस, अगर ये कॉमिक्स आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का घंटा प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आगे आने वाली कॉमिक्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्द ही मिलते हैं DOGA AST के सेकंड और लास्ट पार्ट में। Thank you.